Hello dosto, मैं डॉक्टर रेखा सिन्हा आज आपको jaundice के बारे में बताऊंगी और उसकी homeopathic medicine भी बताऊंगी। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। jaundice, उसको पीलिया भी बोला जाता है। पीलिया रोग में रोगी के शरीर त्वचा पीला हो जाता है, आँख के अंदर सफ़ेद भाग भी पीला हो जाता है। आँखों और रोगी को त्वचा से पता चलता है कि उसे पीलिया है। ये पीलापन खून में मौजूद बिलरुबिन की मौजूदगी के कारण होता है। ये त्वचा लाल रक्त कोशिकाओं के नष्ट होने से बनता है। चलिए अब इसके लक्षण के तरफ चलते हैं। पीलिया रोगों के लक्षणों में रोगी का त्वचा, आँखें, नाखून पीले रंग के हो जाते हैं। रोगी पेशाब भी करता है तो बिल्कुल पीला रंग का ही करता है। इसकी पहली मेडिसिन है एकोनाइट। अगर jaundice रोगी की शुरुआत में ही रोगों को एकोनाइट रोगियों को एकोनाइट दवा दे दिया जाए तो इसे रोगी को पूरी तरह से समाप्त हो सकता है। अगर jaundice का तेज होना, जिसके कारण रोगी पूरी तरह करवटें बदलते रहता है और उसे घबराहट, बेचैनी सी छाने लगती है। रोगी को बहुत तेज प्यास लगती है जो बार बार पानी पीने से भी नहीं बुझती, बल्कि और भी बढ़ती जाती है। रोगी को पानी के सिवाय बाकी सारी चीज़ें कड़वी लगने लगती है और पेशाब का रंग काला हो जाता है। पेट के नीचे के भाग को छूने से दर्द होने लगता है। इस तरह के लक्षण में रोगी को एकोनाइट थर्टी पावर में देना लाभ होता है। दूसरी दवा की तरफ चलते हैं। रोगी को पीलिया रोग होने के लक्षण में किसी तरह की हरकत करने से ही रोग बढ़ जाता है। सीने के भाग में हल्का सा दबाव की रोगी को बर्दाश्त नहीं होता। रोगी से बिल्कुल भी हिला डुला नहीं जाता। परेशानियां काफ़ी बढ़ जाती है। सांस लेने में भी परेशानी होती है। रोगी को खांसी होने पर ऐसा महसूस होता है जैसे कि सीने में अभी भी सीना अभी ही फट पड़ेगा। इस प्रकार के लक्षण में रोगी को ब्रेनिया थर्टी देना चाहिए। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। अब चलिए अगली दवा की ओर। चिलीडोनियम। ये jaundice के रोगों की शुरुआती अगर सल्फर औषधि से खास लाभ न हो तो उसे दूसरी दिन चेलिडोनियम मेडिसिन दी जा सकती है। रोगी को अपने सीने के भाग में हल्का सा दर्द महसूस होगा, मुँह का स्वाद बिल्कुल कड़वा होगा, जीभ पर मैल की मोटी सी परत जम जाना, जीभ के किनारे लाल होना, जीभ पर दांतों के निशान पड़ जाना और आँखों का बिल्कुल पीला हो जाना। रोगी का ये ये चेहरा देखने में पीला दिखना, हाथ और त्वचा पीली सी हो जाना, पेशाब भी पीला सा आना, भूख न लगना और उल्टी होना। रोगी को गर्म ही भोजन और गर्म ही पानी पीने की इच्छा होती रहती है। इस तरह के पुराने पीलिया या नए पीलिया रोगों के लक्षणों को चेलिडोनियम थर्टी पावर में देने से बहुत ज़्यादा ही लाभ होगा। अगली दवा है नक्स भूमिका। अगर किसी व्यक्ति को गुस्सा आने के बाद पीलिया का रोग हो जाता है तो उस उस समय के लिए नक्स भूमिका औषधि बहुत ही अच्छी है। पीलिया रोग के कारण रोगी में मानसिक लक्षण पैदा हो जाते हैं, जैसे दूसरे लोगों से बदतमीजी से बात करना, गालियाँ बकना, छोटी छोटी बातों पर झगड़ने, झगड़ना। इसके अलावा रोगी हर समय कपड़ों में ही ढका रहता है, क्योंकि उसे ठंड बहुत ज़्यादा महसूस होती है। रोगी बिस्तर में इस तरह से सिकुड़ कर लेटता है, कहीं से हवा ना लग जाए। उसका चेहरा पीला पड़ जाता है, मुँह का स्वाद कड़वा हो जाता है, जिसके कारण उसे रोटी भी कड़वी लगने लगती है। सीने में सूजन होना, जिसको छूते ही दर्द सा महसूस होना। इस तरह के रोगी शारीरिक और मानसिक दोनों तरह से कमज़ोर सा दिखता है। ऐसे लक्षण के रोगियों को नक्स भूमिका सिक्स या थर्टी पावर में दी जाए तो बहुत ही लाभ होती है। आइए अब जानते हैं इसमें क्या परहेज करें और क्या नहीं परहेज करें। पीलिया रोगों में रोज़ाना गन्ने का रस पीजिए, बहुत ही लाभकारी होगा, क्योंकि गन्ने का रस को पीलिया रोगों का बहुत बड़ा दुश्मन माना जाता है। पीलिया रोग को रोज़ाना ताज़ी सब्ज़ी का दो तीन गिलास रस पीना चाहिए। रोगी को दूध, पनीर और मांसाहारी चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए। पीलिया रोगी को शराब नहीं पीना चाहिए। रोगी को बहुत ज़्यादा मात्रा में ठंडा पानी पीना चाहिए।
आशा करती हूँ आज का ये जानकारी आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें। अगर आपको कोई भी मेडिसिन पूछनी हो तो आप मेरे कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कर सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।